आज हम बना रहे हैं spicy chicken pasta. Hello, welcome to my channel Dessert Lifestyle. Please subscribe my channel and turn on the notifications. तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। पास्ता बनाने के लिए एक बर्तन में पानी गर्म करेंगे, एक चम्मच तेल डालेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे, पानी में उबाल आने देंगे। पानी में उबाल आ चुका है। अब हम पास्ता डालेंगे 500 ग्राम और पास्ते को 10 मिनट तक उबालेंगे। 10 मिनट हो चुकी है, पास्ता उबल चुका है। पास्ता को पानी से अलग कर लेंगे और उसे ठंडे पानी से धुल लेंगे। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे तीन चम्मच। प्याज डालेंगे बारीक कटी हुई 100 ग्राम। चलाते हुए दो से तीन मिनट भूनेंगे। तीन मिनट हो चुके हैं। अब कढ़ाई में चिकन डालेंगे 300 ग्राम। पास्ते के लिए हमने बोनलेस चिकन लिया है। चिकन को डालकर चलाते हुए भूनेंगे दो से तीन मिनट। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। दो मिनट हो चुके हैं। अब टमाटर की प्यूरी डालेंगे एक कटोरी। चिली फ्लेक्स डालेंगे दो चम्मच। ऑरिगेनो डालेंगे दो चम्मच। चलाते हुए मिक्स करेंगे। अब पास्ता डाल देंगे। चलाते हुए मिक्स करेंगे। गैस को लो फ्लेम पर रखेंगे। कटी हुई गाजर डालेंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पर कर देंगे। गाजर को चलाते हुए मिक्स करेंगे एक से दो मिनट। बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे एक चम्मच। पास्ता मसाला डालेंगे एक पैकेट। काली मिर्च डालेंगे आधा चम्मच। चलाते हुए मिक्स करेंगे। गैस को लो फ्लेम पर रखेंगे। दो से तीन मिनट पकने देंगे। तीन मिनट हो चुके हैं, स्पाइसी पास्ता बनकर तैयार है। Thank you so much for watching my video. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।